मैं जगनात पूरी से आता हूँ और आज मैं गर्व से यहाँ जगनात कहते हुए कहता हूँ कि लोकतंत्र का जन्म जगनात धाम में ही हुआ मैं बताओंगा वैज्यानिक दृष्टिकोन से बताओंगा क्यों हुआ लोकतंत्र का जन्मदाता जगनात धाम है, जगनात मंदीर ने कलिंग के समय लोकतंत्र स्थापित किया, कलिंग अंग बंग कलिंग कहा जाता है, कलिंग के नरेश, कलिंग के राजा, कलिंग के सब कुछ भगवान जगनात है, वो तो जगत के नात हैं, वो तो ब्रमांड के ना वो रत्न सिंगहासन पर बैठते हैं रत्न सिंगहासन से कलिंग का आसन वो संभालते हैं उनका प्रतिनि दी वहां के गजपती महराज और मगर आप देखिए सुन्दरता लोकतंत्र का जण्म कैसे होता है जगनात महराज भी राजाधी राज जगनाथ इस जगत के नाज जगनाथ रतन सिंगहासन को त्यज करके त्याग करके साल में एक बार वो रथारूड होते हैं वो कहते हैं मैं गरीबों से मिलने जाओंगा उनके घर तक जाओंगा जो मेरे पास नहीं आ सकते हैं मैं उन्षे मिलूँगा यही लोकतंत्र है यह प्रजातंत्र है और जब रत्त सिंगहासन प्याग करके त्यज़ करके जगनात रथारूड होते हैं रथपर आते हैं तो गजपती महराज उडिसा के जो महराज हैं वो अपने हाथ में जाडू लेकर खुद जगनात के आगे जा प्रथा नहीं है क्योंकि हमारे राजा को जाडू पकड़ना पड़ता है जगनात के सामने लोकतंत्र चलती है और लोकतंत्र की जगनात की भूमी में राजा भी जाडू मारने के लिए बद्ध है उसे छेरा पहरा कहते हैं साथ तारिक कुरत्यात्रा है आप देखेंगे रा टेन्थ एक्चामिनेज अपड़ मनें M3 का स्कूल खोजू चलती है जिए उन्ठी इंटिगेटेड कोचिन पाइपर वे तेवे टीस्टी गुरू कुले जगदियोंत्तु जा एकाडेमिक लार्निंग पार्टनर फिजेक्स वाला सोयता अनुमोदीता कॉल 9438782020